साथियों, 21 सभी का नया भारत आज एक से बढ़ कर एक बहतरीन आदूनिक इंफ्रास्ट्रक्टर का निर्मान कर रहा है बहतर सडके, बहतर रेल नेटवर्क, बहतर एरपोर्ट ये सिर्प इंफ्रास्ट्रक्टर प्रोजेक्ट्सी नहीं होते बल्कि ये पूरे छेत्र का काया कल्प कर देते हैं लोगों का जीवन पुरी तरह से बदल देते हैं गरीब हो या मद्यमबर्ग किसान हो या व्यापारी मद्दुर हो या उद्दमी हर किसी को इसका बहुत बहुत लाब मिलता है इंफ्रास्रेक्टर पोजेश की ताकत और बढ़ जाती है जब उनके साथ सीमलेस कनेक्टिविटी हो लास्ट माइल कनेक्टिविटी हो नोएडा इंट्रनेशनल एरपोर्ट कनेक्टिविटी की तुरुष्टी से भी एक बहतरीन मोडिल बनेगा यहाँ आने जाने के लिए टैक्सी से लेकर मेट्रो और रेल तक हर कनेक्ट तरह की कनेक्टिविटी होगी एरपोर्ट से निकलते ही आप सीधे यमुना एकस्परेस वेड पर आ सकते हैं नोएडा, ग्रेटर नोएडा, एकस्परेस वेड तक जा सकते हैं यूपी, दिल्ली, हर्याना कहीं भी जाना है तो थोड़ी सी देर में पैरिफेरल एक्सपरेस वेड पहुँच सकते हैं और अब तो बिल्ली मुंबई एक्स्प्रेस वे भी तैयार होने वाला उससे भी अनेकों शहरों तक पहुंचना आसान हो जाएगा यही नहीं यहां से देडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर के लिए भी सीधी कनेक्टिविटी होगी एक तरह से नोएडा इंटरनेशनल एरपोर्ट उत्तरी भारत का लोजिस्ट्री गेटवे बनेगा यह इस पूरे छेत्र को नेशनल गतिशक्ती मास्ट्रल प्लान का एक ससक्त प्रतिविम्ब बनाएगा